नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं प्रखर श्रीवास्तव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे CAMPA Fund के बारे में। निकल पड़ते हैं आज के सफर पर। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। Guru Ghantal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों कैंपा होती क्या है, CAMPA Fund क्या होता है, इसको जानने से पहले थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बताना चाहता हूं, गौर कीजिए। 2002 में हमारे देश की सर्वोच्च अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में केस आता है जिसका नाम था T N Godavarman versus Union of India case, और पहली बार CAMPA Fund पिक्चर में आती है। ठीक है, इसके तहत एक एक्ट बनाया गया जिसको CAMPA act कहते हैं, जिसका काम है कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड जो भी रिसीव किया जाएगा उसका कस्टोडियन के तौर पर काम करना, उसके गार्जियन के तौर पर काम करना, ये देखना कि वो जो पैसा रिसीव किया गया है उसको यूटिलाइज किया गया है कि नहीं। लेकिन 2013 में जब comptroller and auditor general of India ने अपनी रिपोर्ट बनाई तो पाया कि कैंपा जो फंड है वो अनयूटिलाइज है। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि ये कैंपा होती क्या है, CAMPA Fund क्या होता है। असल में दोस्तों मैं आपको इसको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल लेकर चलता हूं। मान लीजिए कि मैं एक इंडस्ट्रियलिस्ट हूं, ठीक है, बड़ा पैसा है मेरे पास और मुझे अपनी एक नई फैक्ट्री डालनी है 10 एकड़ की ज़मीन पर, और इस 10 एकड़ की जो ज़मीन पर मैं फैक्ट्री डालूंगा वो मैं फॉरेस्ट एरिया पे डालना चाहता हूं जहां पर जंगल है। तो मैं क्या करूंगा, मैं फॉरेस्ट एरिया को नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं। मैं कल को जब उस जंगल में 10 एकड़ के एरिया में फैक्ट्री बनाऊंगा तो मैं 10 एकड़ की जो पूरी की पूरी एरिया है उसको क्लियर करूंगा, जितने पेड़ हैं, जितने भी आपके श्रब्स हैं, जितने भी नेचुरल वेजिटेशन हैं, उनको काट कर अलग करूंगा। अब यहीं से मेरा रोल स्टार्ट होता है। मुझे, मैंने पेड़ काटा तो मुझे कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड देना होगा। अगर कोई भी इंसान, कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट या कोई भी माइनिंग एक्टिविटी करने वाला फॉरेस्ट एरिया का इस्तेमाल नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए करता है तो उसको CAF देना पड़ता है, कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड देना पड़ता है। और इस फंड को मेंटेन कौन करता है? इस फंड को मेंटेन करती है एक एक्ट के अंडर कैंपा। CAMPA act जो बना उसी के अंडर इसको रिसीव किया जाता है और इसको मेंटेन किया जाता है। अब एक सवाल है कि कितने तरह के पैसे, मतलब क्या-क्या देना पड़ेगा उस कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड में। सबसे पहले तो यार 10 एकड़ की ज़मीन अगर मैं पूरी की पूरी क्लियर करूंगा तो उस 10 एकड़ की ज़मीन में जितने फॉरेस्ट, जितने भी आपके पेड़ लग सकते थे उनके रिगार्डिंग जितना भी पैसा होगा मैं सारा का सारा सरकार को पे करूंगा। इसमें लिखा है ना कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन, क्योंकि मैंने पेड़ काटा है तो मुझे पर पेड़ की कीमत चुकानी पड़ेगी। ठीक है, दस एकड़ का पूरा का पूरा मैंने एरिया क्लियर किया है तो दस एकड़ में जितना एफॉरेस्टेशन हो सकता था उसका मॉनिटरी वैल्यू मैं सरकार को दूंगा किसमें, कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड में। पहला तो ये, दूसरा net present value of forest, जो उस फॉरेस्ट की दस एकड़ की प्रेजेंट वैल्यू है, प्रेजेंट वर्थ है, वो भी मुझे सरकार को देना पड़ेगा। और तीसरा अदर प्रोजेक्ट स्पेसिफिक पेमेंट, अगर मान लीजिए कि वो जो जंगल जिसको मैंने नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए इस्तेमाल किया है, अगर वो कोई स्पेसिफिक जंगल है या मान लीजिए कि वो वहाँ पर कोई स्पेसिफिक तरह का नेचुरल वेजिटेशन है, तो उसके लिए मुझे अलग से फंड देना पड़ेगा। एंड एक चीज़ और, मुझे उतना ही दस एकड़ का ज़मीन कहीं और पर देना पड़ेगा सरकार को, जहाँ पर सरकार एफॉरेस्टेशन कर कर दोबारा से एक जंगल बना सके। तो ये सारी की सारी चीज़ें मुझे सी ए एफ में देनी पड़ेगी, कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड में देना पड़ेगा। और एक बात याद रखिएगा, ये जो आपका CAMPA act थी उसी के अंडर आपका नेशनल कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड बनाया गया under the public account of India. मतलब कि ये जो पैसा मैं दूंगा ये दो फंड में जमा होगा, एक सेंट्रल लेवल पे एक स्टेट लेवल पे। जो सेंट्रल लेवल पर फंड गया उसे हम लोग कहते हैं नेशनल कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड, जिसको कंट्रोल किया जाता है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया के अंडर। और जो स्टेट लेवल पर होगा उसे कहा जाएगा स्टेट कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड, जो कि public account of each state क्या करेगी, मेंटेन करेगी। एंड जो भी पैसा मैं दूंगा दस प्रतिशत फंड जाएगा कहां पर, सेंट्रल गवर्नमेंट की नेशनल कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड में, और रिमेनिंग नाइन्टी परसेंट पैसा जाएगा स्टेट कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन फंड में। ठीक है, तो जैसा कि मैंने बताया कि मैं मुझे दस एकड़ की ज़मीन अलग से देनी पड़ेगी नॉन फॉरेस्ट एरिया में, एफॉरेस्टेशन करने के लिए पैसे भी देने पड़ेंगे, दस एकड़ का पूरा का पूरा पेड़ काटा है तो उसके पैसे भी देने पड़ेंगे, फॉरेस्ट की प्रेजेंट लैंड वैल्यू भी देनी पड़ेगी, और अगर वो फॉरेस्ट किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होता है तो उसका पैसा भी मेरे को देना पड़ेगा। तो ये पूरा का पूरा जो पैसा है ये CAMPA Fund में जाएगा, और बाद में इस CAMPA Fund का इस्तेमाल स्टेट और सेंट्रल इन्वायरमेंट को, खासकर जंगलों को डेवलप करने के लिए करेंगी। क्योंकि एक बात याद रखिएगा, टोटल लैंड एरिया का तैंतीस परसेंट एरिया फॉरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है if you want to maintain the environment of our country, if you want to reduce the global warming in our country, then it is necessary. ये स्टैंडर्ड है।
अब एक सवाल है कि कैंपा लॉ के ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं। पहला, to promote afforestation and development activities in order to compensate for forest land that is intended to be diverted to non forest use. अगर फॉरेस्ट लैंड का इस्तेमाल नॉन फॉरेस्ट पर्पस के लिए किया जा रहा है, ठीक है, तब भी एफॉरेस्टेशन को प्रमोट करना, साथ साथ डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ को भी प्रमोट करना, ये आपका CAMPA Fund का ऑब्जेक्टिव है। देखिए, एक तीर से दो निशाने हो गए, कहीं ना कहीं इंडस्ट्री डेवलप होगी तो हमारे देश की इकॉनमी बूस्टअप होगी, और दूसरे नॉन फॉरेस्ट एरिया में फॉरेस्ट डेवलप हो जाएगा, तो दोनों का काम बन गया। लेकिन एक दिक्कत आती है ना दोस्तों, क्योंकि जंगल बनने में टाइम लगता है, ऐसा थोड़ी ना है कि मैंने आज पेड़ लगाया और वो जंगल बन जाएगा। तो थोड़ी बहुत दिक्कत यहाँ पर आती है, क्योंकि हो सकता है कि जो जंगल दस एकड़ का एरिया जो मैंने साफ़ किया है, जो साफ़ करवाया है, इसके बदले मैंने फंड दिए हैं, उससे अच्छा खासा रिसोर्सेज जनरेट होता था, तो यहाँ पर एक दिक्कत आ सकती है। To lay down effective guideline for the state, ये स्टेट्स को प्रॉपर गाइडलाइन देती है कि आपको इस तरह CAMPA Fund को क्या करना है, यूज़ करना है, ठीक है। To facilitate necessary assistance in term of scientific, technological and other requisite that may be required for the authority responsible for the state CAMPA. जो स्टेट CAMPA Fund है, जो स्टेट कैंपा की अथॉरिटी है, उनको फैसिलिटेट करना क्या, necessary assistance in term of scientific, technological and other requisites, and to recommend measures based on strategic planning to the authorities of the state CAMPA. ये जो स्टेट CAMPA Fund में जो पैसे आए हैं, उन पैसों को किस तरह आपका प्रॉपर यूटिलाइज करना है, वो भी कहीं ना कहीं कैंपा लॉ प्रोवाइड कराएगी, एज अ मेजर्स के तौर पर रिकमेंड करेगी। And to resolve the issues that arise between the inter state और द सेंटर एंड स्टेट. और जो भी आपका दो राज्यों के बीच में दिक्कतें होती हैं या सेंटर और स्टेट के बीच में दिक्कतें होती हैं, वो भी कैंपा लॉ के अंडर सॉल्व करने में थोड़ी आसानी होगी। तो उम्मीद है कैंपा लॉ आप लोगों को समझ में आया होगा। कैंपा लॉ होता क्या है, याद रखिएगा कैंपा लॉ, ठीक है, क्योंकि अक्सर इन्वायरमेंटल के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Wish you all a very good luck, take care, good bye, Shaba खैर।